अमिज जी आपको News 18 Network को ये exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपके शहर में हैं, आपकी constituency गांधी नगर में हैं, साबर मती रिवर फ्रेंट में हैं। चुरुआत करते हैं, अगर आप पहले दो फेजेस को देखें और इसकी चर्चा काफी चल रही है कि वोटर टर्न आउट थोड़ा लो रहा है, कुछ-कुछ स्टेट्स में 5-6 प्रतिशत भी नीचे रहा है वोटर टर्न आउट, तो 400 पार का आपका नारा है, 370 भारती जन्ता पार्टी, तो क्या गाड़ी पट्री पे है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ रेल पट्री सो तर्टी प सुठी का सुठी करन हुआ है, दूसरा कारण है कि सामने से कोई लड़ाई ही नहीं, जिसके कारण टर्न आउट पर एक प्रकार से इफेक्ट होता है, मगर हमारी पार्टी की टीम ने, मैंने स्वयम, बहुत डिटेल एनालिसिस किया है, हम दो चरण में 100 पार करकर, सो उसे भी कई अधिक सिटे, जीत के साथ आगे बढ़ रहे हैं तीसरे चरण में, तो मुझे 400 पार के लक्स में कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती है, पहले शुरुवात करते हैं हम जी मुद्दों पर, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर भारती जनता पार्टी आज तीसरी बार लोगों के बीच जा रही है, किन उपलब्धियों को आप संक्षेप में बताएं कि किन उपलब्धियों को लेकर आप जनता के बीच उतर रहे हैं। देखे, सबसे पहले इस देश में से आतंकवाद और नक्सलवाद, यह दो ऐसी समस्याएं थी, जो कई दसकों से देश के लोकतंत्र के लिए और देश के डेवलप्मेंट के लिए नासुरू बनी हुई थी। नरेंद्र मोदी जी ने दस साल के इंदर लगबग लगबग आतंकवाद से सत्प्रतिसत निजाज पाई हैं। और नक्सलवाद से आप कह सकते हैं 95 प्रतिसत तक इसको समाप्त कर गिया है। आज बिहार, जारखन, मध्यपदेश, ओरिशा, तेलंगाना, आंत्रपदेश, महराष्ट। इस सात राज्यों में से नक्सलवाद पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है। 36 गड़ के 4 जिलों में बचा है, वहाँ पर भी अब भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनी है और विगत तीन महिनों के अंदर ही लगबख सो नक्सलवादी मारे गए। मुझे पुरा विश्वास है मोदी जी के तीसरी बार प्रदानमंत्री बनने के बाद एका दो साल में ही देश नक्सलवाद से मुक्ती पालेगा। दूसरा बड़ा इस्चू है देश की इकोनोमी सब दुरूष्टी से चर्मराई हुई थी। पॉलिसी बनती ही नहीं थी। उत्पादन की गतिविद्या बड़ी मंद पड़ गई थी। निर्याद वंदे मुव घिर रहा था। देश की सारी सर्वजनिक बैंकों की बैलेंस सिट भी न बन पाए अगर सच्ची बनाने जाए इस प्रकार की स्थिती थी। महगाई आस्मान को चू रही थी। और कुल मिलाकर बजेट के 16 के 16 पेरामिरिटर्स नेगेटिव दिखाई पड़ दे थी। दस ही साल में मोदी जी ने ये परिद्रुष्य को पूर्ण तयाब बड़ा है। सेहर बजार अज आस्मान को चू रहा है। एफ़ाई आई के सेलिंग के बाद भी भारतिय मिच्चूल फंडों ने बाजार को ताकत दी है। पी एलाई स्कीम के कारण और एक मजबूत इको सिस्टिम के कारण। भारत फैवरेट डेस्टिनेशन मैनुफेक्चरिंग के लिए पूरी दुनिया में बना है। हमारे बच्चे स्टार्ट अप हरोज रजिस्टर कर रहे हैं, हमारी कमपनिया हरोज पेटन रजिस्टर कर रही हैं। अदेर सारे स्वरोजगार के आउसर पैदा हुए हैं। सभी की सभी बैंकों की बैलेंस इट अज बहुत अच्छी बन चुकी हैं। इंडस्ट्रियल ग्रोथ के जितने भी पेरामीटर्स हैं, वो 25 साल के टॉप मोस्ट मार्किंग पर हैं, एक्सपोर्ट रेकोर्ड तोड़कर आगे ही बढ़ता जा रहा है, इसी प्रकार से फीचर में जो कुछ क्षेत्र आने वाले 25 सालों तक दुनिया भर की एकोनोमी को ड्र करने वाले हैं, वो सभी क्षेत्रों में भारत आज पायोनियर बन चुका है, जैसे ग्रीन हाइड्रोजन मैनुफेक्टरिंग ठोड़े लेट है, मगर सेमिकंडक्टर, इलेक्ट्रिकल मोटर वेहिकल, बैटरी का उत्पादन, अंतरिक्स का क्षेत्र, लेट होने के बावज साल तक दुनिया की एकोनोमी की दिशा और दसाताई करने वाले हैं, वहाँ आज भारत एक मजबूत फांडेशन डाल चुका है, और ये फांडेशन पर एक बड़ी इमारत होनी है, तो एकोनोमी भी सुद्री है, सुरक्षित भी हुआ है, देश ग्यारवे नंबर का अर्थ से तंत्रव बना है, गाउं हो या सहर, जंगल हो या रिगिस्तान, सागर किनारा हो या सहर हो, हर जगे इंफ्रेस्ट्रेक्चर के डेवलप्मेंट के काम हो रहे हैं, आज 10 लाग करोड का इंफ्रेस्ट्रेक्चर का खर्चा भारत के बजेट में आम बात बन चुका है, जी इसके अंदर सिमाओं को चौक चौबन करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने बहुत अच्छी तरीके से किया है, जनता में भारत का भविश्य उज्वल है, इस प्रकार के विश्वास का निर्मान करने की नेतुतों की जो जिम्मेदारी है, नरेंद्र मोदी जी को इसमें बहुत अच्छे तरीके से सफलता मिली है, पूरे 130 करोड़ लोग हम वीश्व में सर्वप्रथम बन सकते हैं, यह आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं, हायर एजुकेशन हो, नई एकोनोमी पॉलिसी हो, या फिर राम जन्मववुमी, धारा 370 रटाना, त्रिप प्रतन करना हो, हर क्षेत्र के अंदर, यह 10 साल स्वर्णेम अक्सरों से लिखे जाने वाले 10 साल, जनता भी यह फिल कर रही है, कि कोरोना जैसी महामारी को इतने अच्छे तरीके से लड़ा जा सका, वो केवल और केवल, नरेंद्रमोदी जी का नित्रुत है, आपकी आर्थ की बात कर रही थी, डिवेलप्मेंट की बात कर रही थी, जो चीज़ें भी आपने बताई, इसकी बात करके जनता के बीच जा रही थी, पहले पहले चरन के बाद, यह देखा गया कि थोड़ा यह तुष्टिकरल की ओल मुला, थोड़ा हिंदू-मुसल्मान हुआ, आप लो कि हमारे खिलाब जो चुनाव लड़ें, इनकी मनसाओं को हम उजागर करें, आप मुझे बताईए, इस जमाने में कोई भी पोलिटिकल पार्टी परसनल लॉज की बात कर सकती है क्या, क्या देश सरिया के अधार पर चलेगा, एक और हम हमारे गोशना पत्र के अंदर, संकल पत्र के अंदर कह रहे हैं कि हम इनिफर्म सिविल कोड लाएंगा, कॉंग्रेस कह रहे ही हम परसनल लॉज को प्रमोट करेंगे, कॉंग्रेस पार्टी को जवाब देना चाहिए, बहुत महीं, तो पुर्मुद्दा है, इसलिए आप कह रहे हैं, मुसलिम लिग की छाप है, बिल्कुल मुसलिम लिग की छाप, यही तर्क है कि मुसलिम लिग की छाप, आप मुझे बताईए, वो कह रहे हैं कि देश के कॉंट्रेक्स, माइनोरिट को प्राविटी देंगे, कॉंट्रेक्स फर्स्ट लोइस्ट कौन है, पास्ट परफर्फरमंस क्या है, काम करने की समत है या नहीं है, इसके आधार पर निर्दारित होंगे, या कॉंट्रेक्टर के धर्म के आधार पर निर्दारित, किस तरह से देश चलाना जाए, देश की जनता को इसको सोतना पड़ेगा, बहुत समय के बाद देश तुरुष्टी करन की रादनिती से नरेंद्र मोधी जी बाहर निकाल कर रहा है, यह फिर से उसी दिशा में ले जा रहे है, क्योंकि कॉंग्रेस जीतने का आत्मश्वास घमा चुकी है, प्रधान मंत्री जी ने उस रैली में ये भी कहा कि सब के सब की जमापूंदी पूजी को चेक करके वेल्थ को रीडिस्ट्रिब्यूट किया ये कहां से आता है? वह वहां से आता है देश के प्रधान मंत्री मन महुन सिंग्ह का व्यान प्रधि बढ़ा, सिद्ध बयादा था कि इस संसाधनों पर सबसे पहला अधिकार माइनोरिटी का और माइनोरिटी में भी मुसलमानों की अब जब बयल्थ डिस्ट्रुबिट करने की बात आती है तो संसाधन से ही होगी सरकार उसको लोगों की संपती को लेकर डिस्ट्रुबिट करेगी और मैं कहता हूँ कि अगर इस सच नहीं है तो कॉंग्रेस पार्टी बता है इसका मतलब क्या है राहुल गांदी ने साफ साफ कहा है कि अगर जो है वो लोग सरकार बनाएंगे तो एक नेशन में नेशनवाइड एक्सरे होगा एक्सरे होगा जिससे की सोश्यो एकनॉमिक स्टेटस लोगों का पता किया जाएगा किस वर्किस जातिक पास कितनी दौलत है कितना धन है सब्सक्राइब से इनकी प्राविटी तय है वह कहते है इन इक्वालिटी को खतम करने का यही तरीका है वह उनकी समझ है मुझे लगता है इतनी पुरानी पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो माइनोरिटी और एक्स्ट्रीम लेप्ट आइडियोलोजी वाले लोगों को जब वैल्थ हाती है तो सारी चीज़े इंक्लूड होती है तो त्रीधन हो गया लोगों के पास जित्ति वी पुन जी है वो प्रपड़ी ने उसको आप कैसे देखते हैं देखे मुझे लगता है कि साम पित्रोडा एक आईवरी टावर में जी रहे हैं इनको इस देश के संस कभी नहीं हमने हमारा संकल पत्र जन्ता के सामने पारदर सिटिक के साथ रख दिया इसमें सारी बात हैं कुछ छिपार कर नहीं करेंगे एक और बात जो है जो चर्चा में है इस वक्त वो यह है कि मैनिफेस्टों को कॉंग्रेस के देखते हुए आप लोग कह रहे हैं कि यह OBC रेजरवेशन को काट कर मुसल्मानों को दे देंगी इसका मैनिफेस्टों नहीं कर चुके हैं करनाटाक में उनकी सरकार थी रात ओ रात करनाटाक के सारे मुसल्मान को बैकर बना दिया ना बैक और ने इसका सर्वे हुआ ना कुछ कमिसें बना दhyung के आधार पर सारे लोगों को बैक्वोर कोशित कर दिया और उनको रिजर움संटन भी दिया आफ़ internet कटा है वह OBC का ही कटा है इसी तरह से अंदर प्रदेश में संयुक्ता अंडर में जब उनकी सरकार थी मुसल्मानों को रिजर्वेशन दे दिया तो किसका कटता है स्ट्री एससी ओबीसी का ही कटता है जब यह बात मैंने कही कि में धर्म के आद्यार में तो मेरे वीडियो को तोड़ मरोड करकर जनता के सामने पेस्कि अप्रेस को कर यहाज आफने प्रेस कॉंफरेंज राहूल गांधी के रादनीती के अंदर कॉंग्रेस की और समालने के बाद राद निति का स्तर सतत्त्य 5 तरीके से तरहुल गांदी घिडा रहे हैं अब सब्सक्राइब सनसथ में तो सोड करना अब भहिश्काण कर देना बोलने नहीं देना बीबेट में हिस्सा नहीं लेने और बहार निकलकर प्रेस करना कि हमारे सतं याय हो रहा है क्या समत्ते देश की जनता को देश की जनता है सब नहीं जानती है देश की जनता है सब चिजे बहुत अच्छे तरीके से जाती है लोग तंत्र में हेल्दी डिबेट होनी चाहिए और आप लोग भी उनको कुछ नहीं पूछते हो आप लोग उनको भी पूछना चाहिए वगर आप लोग सवाल हमें ही पूर्जिते हैं उनको नहीं पूर्त करते रहते हैं कहते हैं जितनी आबादी इत्ना हां इसको आप कैसे देखते कितने साल तक इस देश में कौन्ग्रेस का साशन्ग है ह। मशल गभुचान साल तक कभी नहीं करा है अब जब लगाता रहा रहे हैं तब इस सारे चीजों को बोल रहे हैं इनकी मंसा नहीं है कि इस देश में पिछडा वर्ग विरोधी कोई पार्टी है तो एक मात्रपार्टी है कॉंग्रेस पार्टी काका साहिब कालेलकर कमिशन को इन्हों ने मंदल कमिशन को दबा कर रखा सेंट्रल के इंस्ट्रिट्रिशन में कि ओबीसी को पिछड़ा वर्के लोगों को रिजर्वेशन नहीं दिया जब मंदल कमिशन लागू हो रहा था विपक्स के नेता के रूप में राजीव गांदी ने दो गंटे का विरोत का भासन कराए और हमने तो देश को सबसे सफल प्रदानमंत्री पीछड़ा वर्क से और घरीब के घर से पैदा हुआ नेचरल लीडर नरेंद्र मोधी हमने देने का काम किया नारेटिव बनाने की यह कोशिश है कि 400 अगर आ जाएगा तो बाबा साहब का चेंज करेंगे उसके बाद फिर ओबी सी एस्टी के जो है रेजर्वेशन के संग आप लोग कुछ वो के बदलाव करेंगे नारेटिव बनाने की कोशिश हमारे पास दस साल से बहुमत है जी सम और लुधान बदलने की स्वंता नरेइंडरne दिकार है राहूल गांदी का एक रे मेरा है जूट बोलो जोड से बोलो और बार-बार बुलो कि यह रूम को फॉलो करें आपको लगता है कि यह नहीं रेटेम लिए इसी लिए लिए लुए साना प्रप्ट किये जी आपने सिक्यूरिटी की बात की तो मैं थोड़ा सा इस पर भी बात करना चाहूंगा कि आपने कहा है कि अभी हाल फिलाल में आप लोगों ने बहुत क्या कहते हैं नकसल पे क्राकडाउन किया आपने कहा है कि दो-तीन साल में 36 गड़ में भी आप इसको समाप्त कर देंगे नक्सलियों को तो कॉंग्रेस के कुछ नेताओं ने कहा कि ये मार्टर हैं इसको आप कैसे देखते हैं देखिए तुलसिदाजी ने रामचरिट मानस में क्या है कि जिसका खराब समय होता है प्रभू राम सबसे पहले इनकी मती हर लेते हैं कॉंग्रेस के साथ भी साइद यही समय आ गया है हमारे जवान अपनी जान जोखिम में डालकर घने जंगलों के अंदर ऑपरेशन करकर नक्सल्स को मारते हैं और नक्सल कहते हैं कि हमारा कैडर मारा गया है और कंग्रेस पार्टी कहती है फेक एंकाउंटर है बगवान ही चाह सकते हैं आपके पिछले कारिकाल में आप लोगों ने काफी बड़े काम किये आपने आर्टिकल 370 को रद किया आपने सीए को इंप्लिमेंट किया क्रिमिनल प्रोसीजर लॉल आये आपके तमाम इस तरह के बड़े काम किये पर अगर आज आप ऑपोजेशन को देखें तो काफी ऑपोजेशन वाले कहते हैं कि जो ही जो 370 को वह वापस लाएंगे कहते हैं सीए हम इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे और सारे बड़े नेता ममता बैनर जी चिदमरम जी यह सब इस तरह की बाते करते तो इसको आप कैसे देखते हैं क्या कहना चाहिए इनके माइ माइनोरिटी एपीस्मेंट करकर माइनोरिटी के वोट अंकीत करना चाहते हैं एक मात्रकारण से जुट फेला रहे हैं मैं इस इंटर्यू में देश की जनता को आपके माध्यम से बताना चाहता हूं राहुल जी भारतिये जनता पार्टी का एक भी संसद संसद में जब तक ह कि अब यह इतियास का हिस्सा बन चुका है 370 और सी यह वास्तविक्ता बन चुका है इस सिर्फ आप इससे सिर्फ आपने इसको जल्दी बाजी में इंप्लेमेंट कर दिया कि इससे कुछ नागरिक्ता भी लोगों को मिलेगी और यह कब तक पॉसिबल हो गाई इसका क्या ट पहले ही अंतिम मत्दान के पहले ही नागरिक्ता देने की सुरुवात हो जाएगी आप लोग अमिजी यूनिफर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं कॉंग्रेस जो है पस्नल लॉस की बात कर रहा है इसको आप कैसे देखते हैं यह वोट कहीं ना कहीं आप लोग अपना अपन यूनिफर्म सिविल कोर हमारे सम्विदान का मेंडेट है यह गाइडिंग गैडिंग प्रिंसिपल्स जो है हमारे मार्ग दर्षक सिधान्त जो समिधान ने हमारे लिए बनाए उसमें लिखा गया है कि देश के विधानमंडल और देश की संसद ने उचीत समय पर प्रयास करना होगा कि इस देश में उनिफर्म सिविल कोड लागू मुझे लगता है उचीत समय आ गया है और यह आज से हम नहीं कह रहे हैं हमारी पार्टी बनी इसके पहले गोशना पत्र में था कि देश में धर्म के आधार पर कानून नहीं होना चाहिए उनिफर्म सिविल कोड होना चाहिए अगर इन देश पंथन निर्पेक्स है तो धर्म के आधार पर कानूम कैसे हो सकते हैं नहीं होने चाहिए सलमान खुशीद जी ने अभी कुछ दिनों पहले उनका स्टेटमेंट जो है वाइरल हो रहा है वो यह कह रहे थे कि यूपीए वन और यूपीए टू की गवर्मेंट जो बनी वो सिर्फ इस वज़े से बनी क्योंकि इट कुड़ बाक इनलाइटन मुसलिम इंटो इट्स फोल्ड कॉंगरेस कुड़ ख्ला दम बाक इंटो देर फोल्ड इसको आप कैसे देखते हैं इसका अधार पर ही साइद उनका गोशना पत्र बना है सलमान खुर्सित जी ने गोशना पत्र ऐसा क्यों बना इसका रहस्या ही खोल दिया है वो फिर से करना चाहते हैं मगर उनको मालूम नहीं है देश की जनता जागरूख हो गई है आपकी एपीस्मेंट की पॉलिसी अब इसलिए सफल नहीं होगी कि एक एपीस्मेंट जब आप करते हो तो दूसरा वर्ग जागरूथी के साथ काउंटर प्रोडक्टिव रूप से लामबंद होता है अब यह सफल नहीं होगी इधर बीच घुसपैटियों की बात हो रही है आप आपने सीए इंप्लेमेंट किया मैनिफेस्टों में एन आर्सी की कोई चर्चा नहीं है ऐसा क्यों दिखे कि सीए का इंप्लेमेंटेंटेंशन कोविड के करन लेट हुआ है और हम मानते हैं कि पहले सीए को जमिन पर उता इसकी एक ही राजे से घुसपैट हो रही है बंगाल से क्योंकि ममताब एनरजी की सरकार का उस पर वरद हसते हैं वह घुसपैटियों में अपनी वाट बेंक देख रही है उनको घुसपैट में राष्ट्रियस सुरक्सा खत्रे में है वो नहीं दिखाई पड़ता है उनको सफल बंगाल समगर देश के लिए बहुत खतरनाक सोच है मैं बंगाल की जनता को रदय से अपील करना चाहता हूं कि इस बार भारतिये जनता पार्टी को सफल बनाएं इसके बाद वहां भाजपा सरकार बनाएं हम ऐसी बॉर्डर बनाएंगे कि परिंदा भी प्यार नहीं म कभी इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे उनको मालूम नहीं है नागरिक्ता सेंट्रल सब्जेक्ट है इसमें स्टेट को कुछ करना ही नहीं है साइध मालूम है मगर माइनोरिटी को गुम्रा करने के लिए वो बोल रहे हैं अमिजी 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्र पर तो वोट तब मिलता था जब मंदिर नहीं बना था और हम कहते थे हम बनाएंगे हमने तो वोट लेने का काराणी समाप कर दिया जो ऑपोजिशन को चिंटा इसलिए है और पुरा देश उनसे नाराज इसलिए है कि जब राम मंदिर बना सांति पुर्वक्तर के सबना माइनोरिटी के डर से वो प्रभुश्री राम की प्रान प्रतिश्टा में नहीं गए इसलिए पुरा देश उनसे नाराज है हमने कभी यह नहीं कहा कि राम मंदिर बनाया इसलिए हमें बहुत दी गिए अगर पुरे देश की जनता जानती है सतर साल से लोको यह लोग अटक कर रखे थे मोदी जी ने पांची साल में केश भी जीता भुमी पूजन भी किया और प्रान प्रतिश्टा भी और आज भव्य राम मंदीर समग्र देश को अलहादीत करने वाला राम मंदीर बनाया अभी जी एक आखरी सवाल हिंदू मुसल्मान की जो चर्चा रही उस पर म युजन मंत्री ने पिछले साल एक साल पहले पएसमंदा मुसल्मानों को इक आउट रीज भी किया उनके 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 बारे में वह सोचते भी काफी है एक तरफ यह बात हो रही है और एक तरफ यह इसमें कंट्राडिक्शन नहीं नहीं जरा भी यूआओ को भी किया है वो उनका काम हिदाई तो है विकास की रेस में जो पिछड़े हैं इनको सब के साथ एक लाइन में लाकर खड़ा करना वो सरकार का दाई तो है मुझे इसमें कोई अंतर विरोध नहीं दिखाई पड़ता माहौल चुनाव का है और आप हमारे साथ है आपके प्रिडिक्शन जो है बहुत दिनों तक बात करते हैं लोग कि अमित जी पहले ये बोला था ये सही हुआ तो कुछ स्टेट पर जाते हैं गुजरात में हैं आपके साथ तो गुजरात से शुरुआत करते हैं पिछले दो पर हमारे 19 के चुनाव से ज़्यादे हों कुछ ये बात चल रही थी कि शक्त्रिय जो है वो थोड़ा सा रूठे हुए हैं आप लोगों से आप लोगों से हम वरोबर समवात कर रहे हैं उनसे जे मुझे पुरा भरोसा है सब चीजे अपनी जगे पर ठीक होगी हम 26 की 26 सिटे भी जीतेंगे और हमारे मार्जिन्स में भी बड़ोतरी होगी करनाटका की ओर चलते हैं करनाटक का चुनाव आपके लिए बहुत अहम है पिछली बार आप लोगों की वहाँ बड़ी जीत हुई थी स्टेट असेंबली इलेक्शन्स में आपकी हार भी हुई है हाल फिलाल में तो ऐसे में आप करनाटका को कैसे देखते हैं क्योंकि वह आपके वहाँ पे सदस्य हैं आपका वहाँ उसे अलाइंस है तो आपको यह अलाइंस के प्रेशर में आ जाएंगे क्या कठोर कदम उठाएंगे आप मैंने आज सुबह ही भारते जनता पार्टी का रूख पश्ट कर दिया है कठोर से कठोर कदम उठाने है और वहाँ उनकी सरकार कदम उनको उठाना है हमें ने उठाना है परंतु भारतिये जनता पार्टी इस घटना की घोर निंदा करती है और किसी भी हालत में कोई भी हो इसको सहन नहीं किया जा सकता और कठोर से कठोर कदम उठाने चाहिए और भारत सरकार के विमेन कमिशन ने आज करना टक श्टेट गवर्मेंट को नोटीस बिनका दिया है तो अलायंस का कोई प्रेशर नहीं है कोई उसके दबाव में आप कभी नहीं आएंगे इसमामले में ना हम पर दबाव हैं ना हम दबाव में आएंगे एक और एक और कंड हुआ था नेहा हिरमत कवाला किस्स जिसकों की एक लव जिहाद का कलर मिला है कलर नहीं वहीं जी इपका मामला ही लव जिहाद का यहीं मैं आप से जानना चाहता था इस पर अगर आप कुछ बता सके क्योंकि सीम और होम मिनिस्टर ने कहा है यह परसनल मामला है वो अपनी माइनोरिटी वॉट बेंक के कारण ऐसा कह रहे हैं मुझे एक बात बताईए बच्ची को किसी भी बच्ची को कॉलेज में सुरक्षा केमपर्स में मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए इस तरह से हत्या होती है और उसको परसनल मामला बताकर इस सामाजिक दूसर्ण से आप नजरे चुरा रहे हैं केवल वाट ब बंबलास्ट होता है वो भी गैस सिलिंडर का ब्लास्ट लगता है जब एनाई यह जाच लेती है तो पूरा पकड़ा जाता है बेंगलूर में दस साल से बंबलास्ट नहीं हुए थे इनकी सरकाराई SDPI का समर्थन उगलिया और अब बंबलास्ट होनने लगे अपनी वाट बेंक की पॉलिटिक्स के कारण कितने नीचे जाएंगे देश की सुरक्सा बेंगलूर की सुरक्सा करनाटक की सुरक्सा इसको भी कॉंग्रेस पार्टी ताक पर रख रहे हैं ऐसे माहौल में जिसके बारे में हम लोगों ने अभी चर्चा कि कितनी सीटे देते हैं आप करनाटक में भारती जनता पार्टी और उसके गड़ बंदन देखिए अभी एक चुना होना बाकी है मगर मुझे लगता है कि कमो बेस हम हमारी पोजीशन को बढ़कर आ रखेंगे जितनी सीटे पहली थे उतनी ही आपकी इस बार भी रहेंगी यह तो मतलब बड़ा बढ़ा आपका महराश्ट की और चलते हैं महराश्ट में एक अजीब सी खिचड़ी बनी हुई है दो दल तूटे हैं एक तुकडा आपके साथ है एक टुकडा उधर है यह कहता हमारा ओरीजनल है वो कहता हमारा ओरिजनल टुकडा है मगर ऐसे में क्या आपको लगता है कि और शारत पावार जी के लिए कुछ सिंपथी वगर है थोड़ी वहां हो सकती है। इता ही नहीं है। अब देश की जनता ने इता ही करना है कि किस व्यक्ति को चुनना है। होती है। और दूसरी और तेईस साल तक दिपावली के दिन भी छुटी न लेकर सरहद पर जवानों के साथ दिपावली मनाने वाले नरेंदम हो दिये। एक और अपने बेटे, बेटी, बतिजे, बहुयों के लिए काम करने वाले राधनितिक दल है। दूसरी और देश के घरीब मैला, किसान, युवा के लिए काम करने वाले नरेंदम हो दिये। तो देश की जनता ने ये ताई करना है, कि देश को सुरक्षित करने वाला व्यक्ति चाहिए या वाट बेंक के लिए देश को सुरक्षा को ताक पर रखने वाले वाट चाहिए। देश के अर्थ तंत्र को बढ़ाने वाला व्यक्ति चाहिए या अर्थ तंत्र को डूब होने वाला ग्रूप चाहिए देश की जनता ने राहूल जी फैसला कर रिया है देश की जनता नरेंद्र मोदी जी के साथ है और जो दल मोदी जी के साथ है उसको वोट लेगी ये चुन तो महराश्ट से आपको पूरी उमीद है कि 41 से पक्का हम देखें आंकड़ा 41 का 40 हो जाए या 42 हो जाए कि कमो बेस यही परिणाम रहेगा महराश्ट मध्यप्रदेश उत्राखन जम्मु कस्मीर दिल्ली गुजरात करनाटक हम सत्र प्रतिसत रिपीट करें उत्तर प्रदेश हम 5 से 7 सीथ की बड़ोतरी करें औरी सा हम सोला के आसपास जा सकते हैं और सोला सोला और आसाम में भी 12 के उपर चले जाएंगे 12 भी हो सकती ह बंगाल हम कम से कम 30 सीथ जिते हैं पिछली बार आपने मुझसे 25 कहा था इंटर्व्यू में 30 यह तो हम जोड़कर आप निकाली सकते हैं कि कितना होगा 370 होगा की नहीं आपने सारे आखड़े दे दिये हैं उदीशा में दोस्त दोस्त न रहा आप लोग आप लोग के रास् मेरा स्पष्ट मानना है कि औरिशा विकास के मामड़े में पिछरता जा रहा है इसके साथ साथ औरिशा की भासा औरिशा की संस्कृति औरिशा का पहनावा इसकी गरीमा पर भी गंबीरूप से चोट हो रही है और भारतिय जनता पार्टी मानती है कि किसी भी राज्य की भा असा संस्कृति के साथ खिलवाद नहीं होना चाहिए हर राज्य का विकास अपनी संभावनाओं की सबसे ज्यादा संभावनाओं का दोहन करते हुए होना चाहिए जो रिसा में नहीं हुँ रहा है इसलिए हमने निने किया है कि हम अलग लड़ेंगे मुझे पूरा विश्वा अभी चुनाव की काफी देर है प्रत्यासियों की घोस्तना दोनों और से बहुत लेट हुई है मेरा एक ही दोरा हुआ है थोड़ा एसेस्मेंट आएगा परन्तु मैं इतना निश्चीत रूप से कह सकता हूं कि औरिशा की जनता इस बार भारतिये जनता पार्टी को आसिव लिए दिवार से उत्तरप्रदस में सीटे बढ़ा है मतलब अगर सब कुछ अच्छा रहा तो असी की हसीुछ सकती है अरे तो बहुत ही बड़ा बनार बैए आपका डूहजार चौदा कब रेक होगा सब कुछ अच्छा रहा है तो असी की असी भी जीत सकते हैं इसका मतलब आप अखिलेश को कन्नौज में हराएंगे अखिलेश जी को डिंपिल को महिन पूरी में हराएंगे उनकी पूरी फैमली फिरोजाबाद आजमगर्ण अगर नहीं लडना ता इतने समय तक सीट क्यों पेंडिंग रखी किसी कारेकरता को दे देते तो कम से कम वो जन्संपर परक्तों कर सकता था एक कंफ्यूजन जो है कहीं ने कहीं लैक आप सेल कॉन्फिडेंस को दिखाता है अमें जी अभी हम लोग कुछ दिल बिहार में थे तो वहां पर यह देखा गया है कि जो आप जो तेजस्वी और जो गडबंधन साथ में इनके साथ लड़ रहा है वह इ साथ इंडिया में एक बार चलते हैं इस बार आप लोगों ने वहां बहुत समय बिताया प्रधान मंत्री ने वहां बहुत दोरे किये आपने बयान भी बड़े-बड़े दिये हैं तो साथ इंडिया एक अगर पूरा साथ का सीन ले ले तो अगर 119-130 सीटों में आप कितनी स हम बहुत अच्छा चुनाव लड़े हैं जी खाता तो निश्चीत रूप से खुलेगा परन्तु सीटों का अनुमान लगाना वहां इसलिए दिक्कत है कि बड़ी कांटे की तक्कर हुए पर दोनों दोनों प्रदेशों में टामिलाडू में भी खुलेगा करेला में और ते यह सीट हम वहां से जीते हैं अमिजी एक सवाल और इस चुनाओं के पहले दो सीम जो है अरेस्ट हुए है केद्रिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री है एमन सोरें जी अंदर है तो आज सुप्रीम कोट ने एडी से टाइमिंग आफ अरेस्ट पर हुए पहले समन में अगर आये होते तो चुनाओं के छे महिना पहले एरेस्ट हो जाते बहुत पार समन्स दिया गया वह आये ही नहीं अब उनकी धर्मपत्नी सुनीता केजरिवाल जी कह रही है कि उनको इंसुलन नहीं दिया जा रहा है वहां पर उनको ठीक से रखा नहीं यह उनको मारने की साजिश है देखो भया तिहार जेल दिल्ली सरकार के अंतरगत आता है जिसके मुख्यमंत्री केजरिवाल जी है तो क्या उनको मारने की साजिश वो स्वयम कर रहे हैं वो कहते हैं कि वो डिजी प्रिजन जो है वो दिल्ली पुलिस को शायद रिपोर्ट कर तो इसमें आपका कोई वो कोई सवाली नहीं पैदा होता है इवियम पर सुप्रीम कोट का फैसला आया ओपोजेशन इवियम के बारे में बहुत सालों से बात कर रही है हर बार नारा लगाती है कि बीजेपी सिर्फ इवियम की वज़े से चुनाव जीतता है अब आप लोग व बोलते हैं वो सोच विचार कर नहीं बोलते हैं अगर हम एवियम के कारण जितते हैं तो तिलंगाना में क्यूं हरे तो तमिलनाड में क्यूं हरे कि केरल में सालों से क्यूं हरे हिमाचल में क्यूं हरे बंगाल में क्यूं हरे या तो राहूल गांदी ने स्परस्ट करना चाह जित्ते हैं तो नए कपड़े पेंड कर सपत ले लेते हैं, हारते हैं तो EM पर ठीक राप फोड़ते हैं, किस प्रकार की राद दीती है भई ये, जब आप जित्ते हो तब EM सही है, जब हारते हो तो EM नका रहा है, क्या देश की जनता इसको समधती है, मगर मुझे तो आश्चरे हो रहा है, इतनी बड़ी पार्टी अपने नेता के एडवाइजर क्यों नहीं बदलती है, मैं दूर से देखता हूं मुझे आश्चरे होता है, खेर छोड़िए वो उनकी पार्टी का सवाल है, वन नेशन, वन इलेक्शन हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है, और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करेंगे। अगर कोई सरकार के डिप्लोमेटिक मेथड़ नेशन, वन इसको जवाब देगी। से हमारे साथ चर्चा करती है, तो हम इसका जवाब देंगे। इसको आप क्या कहेंगे। देखे, किसने मारा ये तो डूमने का सवाल है। परन्तु मैं एतना निश्चित रूप से मानता हूँ, कि ये तो एक्सपोस होई गया, कि पाकिस्तान की स्वाई पर भारत में अतंग फिलाने वाले लोग थे। प्रधान मंत्री जी भी कह रहे हैं, आपके काफी वरिष्ट नेता भी कह रहे हैं कि अब ये भारत वो भारत नहीं रहा, जो कि खड़ा होके साइट से तमाशा देखेगा, ये भारत वो है जो घर में घुस कर मारता है। इस पर आपका क्या बचा है। निश्चित रूप से सर्जीकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करने के बाद पूरी दुनिया है समझ गई है कि भारत की सीमा और भारत की सेना इसके साथ छेड़ खानी नहीं करते हैं, वरना जवाब मिलता है। यह वेस्टर्ण प्रेस में पिछले कुछ महनों से तमाम आर्टिकल आ रहे हैं जो की भारत में अलेक्टॉरल आटोकरसी, ताना शाही, तमाम तरह की बाते करते हैं। इसको आप कैसे देखते हैं, क्या कोई इसमें यह इलेक्षन के समय में यह जो बार बार तीन-चार और हमारा चुना हो तीनों दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रांसपरेंट है सबसे ज्यादा विश्वस्ति हैं अभी जी कश्मीर पर एक सवाल क्या काश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाओ लड़ेगी आप ने कहा है कि आप आप वहां पर आवाम का दिल जीतना चाहते हैं तो यह सीधा सवाल है इसका आप क्या जवाब देंगे अभी पार्टी ने ताई नहीं किया है पार्टी ताई करेगी पर तो हम जम्मू में परंपरा का तुरुप से लड़ते ही रहें कॉंग्रेस एक बात और कह रही है कि यह इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है कह रही है कि मुकेश दलाल निर्विरोज जो है चुन यह हो हर पार्टी ने अपने अच्छय कार्यकरता को टिक्त देना चाहिए सांब कोंग्रेस पार्टी जबरजस्ती उनके कारेकरता दो को टीकिट देती है कारेकरता मैदान से भाग जाता है इसमें वाज फिछी facto पार्टी क्याँ कर सकती हृइं इनके उमैरा व्योंत्य एक अभी एक बुद्दा और आज उठा है जो है कि कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो एक भारत विरोधी सभा अटेंड कर रहे थे जहां खालिस्तान के नारे लगे प्रो खालिस्तान नारे लगे वहां पे प्रधान मंत्री और कुछ कैबनेट मिनिस्टर्स के जो है कि कहा यह वांटेड हैं इसको इसको आप कैसे देखते हैं इस पर और कोई कारवाही कि अभी इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी अमिजी आप इतना दौर कर रहे हैं आप आज तीन अलग अलग प्रदेशों से यहां आएं उसके बाद आपने हमको इतना समय दिया कल भी मैंने सुना है कि तीन राजियों में जा रहे हैं इसको आप कैसे इस तरह का पनेशिंग शेडियूल कैसे मैनेज करते हैं और काफी म आते हैं कि नहीं कि मैं कभी नेगेटिवी सोच के साथ काम नहीं करता मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूं हां इससे किसी की नुइंद उरती है तो वह उनका प्रॉब्लेम है मेरी पार्टी को जिताना मेरी पार्टी के लिए काम करना मेरा दाई तो है और मैं उसको बहुत अच्छे तरीके से करता हूँ अमिर जी आप हमारे संग जुड़े आपने हमारे सवालों का जवाब दिया साबर मती तक तक आप आए और यहाँ पे आपने हमसे बाक्चीत की उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद रहुन जी